अस्सलाम वालेकुम। नेक्स्ट हमारे पास जो डेफिनेशन है वो है even and odd degree vertices की। तो if the degree of a vertex is even then the vertex is called an even degree even vertex. अगर वर्टेक्स की डिग्री, डिग्री even है तो हम उसे, अ, even vertex कहेंगे, और अगर उस वर्टेक्स की डिग्री odd है तो हम उसे odd vertex कहेंगे। तो अगर इसे एग्जांपल से देखें तो, अ, फ़र्ज़ करें ये हमारे पास एक graph है, ठीक है। अब इस graph के अंदर हमारे पास, हाँ, इन्हें नेम असाइन कर देते हैं A B C D E F G and H. तो अब इस केस में वो तमाम, अ, वर्टिसेस, अ, जिनकी डिग्रीज even है, अब इनकी पहले हम डिग्रीज देख लेंगे। ए की डिग्री हमारे पास इस केस में 3 है क्योंकि इसके साथ 3 एजेस कनेक्टेड हैं तो इसकी डिग्री हमारे पास 3 है। बी के साथ भी 3 कनेक्टेड है तो इसकी भी डिग्री 3 है। सी के साथ 1 कनेक्टेड है, इसकी डिग्री 1 है। डी के साथ 2 कनेक्टेड हैं तो इसकी डिग्री हमारे पास, अ, डी की डिग्री हमारे पास, अ, 2 है। ई के साथ भी 2 कनेक्टेड हैं तो इसकी डिग्री भी 2 है। एफ के साथ 2 कनेक्टेड हैं तो इसकी भी डिग्री 2 है। जी के साथ 1 2 3 4 और 5 कनेक्टेड हैं तो इसकी डिग्री हमारे पास 5 है। एच के साथ हमारे पास, अ, 2 वर्टिसेस कनेक्टेड हैं, सॉरी 2 एजेस कनेक्टेड हैं तो इसकी डिग्री हमारे पास 2 है। तो अब इस केस में even डिग्री vertices हमारे पास कौन कौन से हुए कि जिनकी डिग्रीज even है, even, even, अ, even vertices वो हमारे पास कौन कौन से हुए, अ, हमारे पास एफ की डिग्री 2 है, डी की 2 है, ई की 2 है और एच की 2 है। तो वो हमारे पास हुए F, अ, D, E and H. जबकि odd डिग्री vertices या odd vertices वो हमारे पास कौन है, कौन से हैं कि जिनकी डिग्री हमारे पास odd है, जिसमें A B, A B, C G and that's it, A B, C and G. तो ये वर्टिसेस हमारे पास क्या हैं, ये odd vertices हैं। तो जिनकी डिग्रीज, अ, जिन वर्टिसेस की डिग्रीज even होगी उन वर्टिसेस को हम even vertices कहेंगे, जिन वर्टिसेस की डिग्री odd होगी तो उन्हें हम odd vertices कहा करेंगे।